दोस्तों आज के वीडियो में हम I T I second year के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों ये हमारा सेकेंड वीडियो है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है, गतिशील रूप से प्रेरित ई एम एफ के लिए सूत्र क्या है? Correct answer C B L V sine theta volt. Next question, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर डी फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, डी सी generator के भाग का नाम क्या है? करेक्ट आंसर डी योक या फ्रेम। नेक्स्ट क्वेश्चन, चार पोल डी सी जनरेटर के डुप्लेक्स लैप वाइंडिंग में कितने समांतर रास्ते हैं? करेक्ट आंसर सी आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, डी सी generator के भाग का नाम बताइए। करेक्ट आंसर है D armature core lamination. Next question, D C generator में इंटरपोल कैसे जुड़े होते हैं? करेक्ट आंसर ए आर्मेचर के साथ श्रृंखला में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक स्वयं उत्तेजित डी सी जनरेटर में अवशिष्ट चुंबकत्व की आवश्यकता क्या है? करेक्ट आंसर ए वोल्टेज का निर्माण करे। नेक्स्ट क्वेश्चन, डी सी मशीनों में वे कौन से दो बिंदु हैं जो ब्रश संपर्क प्रतिरोध को मापते हैं? करेक्ट आंसर सी ब्रश और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोध। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वोल्टेज ड्रॉप को एक्स के रूप में चिन्हित किया गया है? Correct answer armature reaction drop. Next question, compound generator का नाम क्या है यदि शंट फील्ड आर्मेचर के साथ समांतर में जुड़ा हुआ है? करेक्ट आंसर डी लघु शंट यौगिक। दोस्तों हमने इस वीडियो में दस क्वेश्चन कवर किया है। आगे के वीडियो देखने के लिए हमारे नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखें। धन्यवाद।